क्लास 7 की हिस्ट्री के NCRT किताब है यह इसमें हम लोग दिल्ली सुल्तांस के बारे में पढ़ेंगे और दिल्ली सुल्तांस से पहले हम लोग देखेंगे कि भाई यह जो दिल्ली का इलाका था इस पे मीडिवल टाइम से किस ने राज किया दिल्ली की इलाके के बारे में अग कुछ चैप्टर में पताऊंगो दोस्तों, आगे बढ़ने पहले इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजे, तो हम लोगोंने चैप्टर टू में देखा था कि कैसे जो कावेरी डेल्टा के आसपास का जो इलाका था, वहाँ पे चोला, पंडिया, इस तरीके की जो डाइनिस स्टीज थी, वो रूल करने के लिए कंटिनुएस स्ट्रागल कर रही थी, तो उस समय पे वो इलाका important हुआ करता था, लेकिन उस समय पे कहीं पे दिल्ली नाम के इलाके का कोई mention नहीं है, ठीक है? दिल्ली नाम का इलाका उस समय तक उतना famous नहीं हुआ था, दिल्ली famous हुआ ह 12th century के time पे यहाँ एक table 1 है table 1 पे अगर आप देखोगे तो आप देखोगे बहिया कौन-कौन से rulers रहे हैं दिल लीगे सबसे पहले आई राजपूर डामेट स्टी जिसमें आपके तोमर थे तो तोमर में एक important leader था अनंग पाल उसका rule था 1130-1145 फिर चोहांस में से पित्वी राज चोहां चोहां को चहमनास भी कहते थे चहमनास ठीक है पित्वी राज चोहां का राज था 1115-1192 फिर टर्कीश उलर्स हाई तो टर्कीश उलर्स में आप देख सकते हैं कि सबसे पहले आए कुतवदी नाबग 1206-12010 इसको सलेव डाइनस्टी भी बोलते थे गुलाम बंश उसके बाद उल्तोस में 12010-1236 रजिया सुल्तान 1236-1240 यह काफी एच्छी एड्मिनिस्टेटर थी लेकिन इनको ठीक से राज करने दिया नहीं गया चोकि एक औरत थी यह सुद्दीन बलबन 1266-1287 फिर आगे खिलजी डाइनस्टी में जलालुदीन खिलजी का टार में 1290-1296 लाउदीन खिलजी का 1296-1316 आगे देखते हैं तुगलग डाइनस्टी में यह सुद्दीन तिकलग 1320-2324 मौबद्दीन तुगलग 24-51 फिरोशा तुगलग 51-88 सेड़ डाइनस्टी में खिजर खान है 14-14-14-21 लोड़ डाइनस्टी में बहलूल लोड़ी 14-51-14-18 बहुत देटेल ब्रेकप यहां नहीं दिया गया वो मैं आपने मीडियोल स्टीम पढ़ा दूँगा यह पढ़ा भी रखता है अगर आप देखें जाके तो कामबर की चीज़ें जो मैं आपको यहां बताने वाला हूँ बहुत इंपोर्टेंट है यहां पे इस मैप में आपको दिल्ली कनेक्शन अधारफेंट्स यहां पे फिरोशा यह फिरोशा कोटला है आप समसकने फिरोशा कोटला प्रिजेंटे कहां पे फिर अगर आप दिल्ली में कभी रहें तो आप इसको कनेक्श कर पाओगे यह तुगलकाबाद है तुगलकाबाद आपका जो पदरपुर बॉर्डर वाला इलाका है जहाँ पे आपका पदिदाबाद का बॉर्डर लगता है उसके पास है इधर अधिलाबाद है यहाँ पे तीन सीटीज आपको दिखाई पटर रहें एक सीरी है एक जन पना एक दिल्ली खुलना है यह तीनों सीरीज की जो आगे हम लोग डिसकस करेंगे न के अंदर कैपिटल बनी इस तोमर बंच को इन अमिडल अधर 12 सेंचुरी हरा दिया चहमनाज ने या फिर चोहांस अफ अजमेर ने तो आप देख सकते हैं कि शुरुवाद जो हुई थी दिल्ली में ऐसा कैपिटल हुई थी तोमर के राच से और चोहांस के राच से और इनी की टाइम पर दिल्ली एक important commercial center बना ओके दोस्तों उसके बाद दिल्ली commercial center क्यों बना क्यों देखिए पहली बाद तो ये जो rulers थे ये merchants को काफी help करते तो जो जैन बहुत सारे jan merchants रहते थे city में उन्होंने बहुत सारे temples बनवाए फिर यहां पर coins वगड़ा mint होते थे इन coins को कहा जाता है देली वाल इन देली वाल का बहुत तगड़ा circulation था बहुत wide scale पर इन coins को इस्तिमाल किया जाता था अब देखिए दिल्ली capital था इन शुरुवाती राजपूतों की इन शुरुवाती राजपूतों के बाद हम लोग देखेंगे कैसे दिल्ली सल्तनत यहां पर entry मारेगी जब दिल्ली सल्तनत यहां पर entry मारेगी तब रियल में चीज़ शुरू होगी कि दिल्ली बनेगा capital देखिए capital कब होती है कोई शहर आज की डेट में दिल्ली capital है हमारे देश की capital है तो वहां से राज होता है इंडिया के पूरे area में यानि capital वो एक central city होती है जहां से एक राज के पूरे area में राज होता हो शुरू-शूरू में जब यहां पर चोहांस राज करते थे तोमर राज करते थे शुरूवात के बिल्कुल जो आपके दिल्ली सल्तनत के रूलर से उनके समय पे दिल्ली से एक बहुत बड़े वास्ट area पे राज नहीं होता था वास्ट area पे consolidate करना उनके उपर अपनी ताकत को establish करना शुरू हुआ था किसके राज से बलबन के राज से गिया सुद्दीन बलबच के राज से उसको अब हम थोड़ी देर में देखेंगे आपने दिल्ली सल्तनत की पांचो डाइनस्टी अभी देख ली मैंने अभी आपको बोल के बताई है अब देखिए दिल्ली सल्तान से बहुत सारी cities बनाई है तो इसमें आपको बनाई दिल्ली खुलना है जहां पना है तो यह बहुत सारी cities है एक city के अंदर city देखिए बहुत सारी cities कहने हैं कि अदिल्ली के लाके में लोग settle थे तो एक बड़ा सा जब यह रहने का आप कह सकते हैं न कि जगा बना देते थे एक बड़ी जगह जैसे कि फिरोशा तुगलक यह जो आपका फिरोशा कोटला है फिरोशा कोटला के आसपास के अलाके उन्होंने city बनाई फिर जहां पे दिल्ली यह खुलना है वो एक बहुत बड़ा सा आप कह सकते हैं कि टाउन्शिप बनी यहाँ पे city का मतलब वह एक बहुत बड़ी सी टाउन्शिप आप कह सकते हो अब यहाँ पे चार images दिखाई गई है और चार images भी दिखाया गया है कि four stages of making a manuscript जब भी manuscript बनाई जाती थी तो उसकी चार stages क्या होती थी manuscript मतलब एक paper पे जब आप हाथ से लिखके hand written notes बनाके कोई record maintain करते हो तो उसको बोला जाता है manuscript ठीक है तो यहाँ पे finding about about the दुल्ली सुल्तांस देखें inscription से यानि लिखी हुई चीजों से inscriptions पत्थरों पे होते हैं दिवालों पे होते हैं इनके inscriptions हमको बहुत कुछ कुछ कचलता है पर्शियन में historical documents को आप तारिक या फिर तवरिक कहते हैं इनको पर्शियन में लिखा जाता सा ठीक है यह जो पर्शियन थी दिल्ली सुल्तान के टाइम पर यह administration की language हुआ करते हैं जो ruler थे और जो उनके nobles थे जो ruling class थे जो elite persons थे पर्शियन बोलते हैं और तावारिक जिन्होंने लिखी थी वो थे भाई पड़े लिखे लोग तो secretary हुआ करते थे, poets हुआ करते थे courtiers हुआ करते थे administrators भी हुआ करते थे तो भाई governance में, administration में वो राजाओं की मदद करते थे कई-कई बार इनको provinces का governor भी बनाया जाता था तो यह कह सकते हैं अब यहाँ पर एक चीज बोली गई है अब सबसे पहले तुमकों देखना पड़े का सवाल का जवाब देने के लिए कि circle of justice क्या है तो circle of justice की बारे में लिखा हुआ है कि एक author है फक्री मुदब्बिर फक्री मुदब्बिर क्या बोलते है कि आप सुगाते थे उसका एक शेर लेके सरकार अपना टैक्स वसूल करता था लेकिन पीजन्स तभी रेविन्यू दे सकते हैं जब वो प्रॉस्परेस हो और हैपी हो और वो प्रॉस्परेस अच्छी हैपी कब होंगे जब गवर्नेस अच्छा हो और जेस्टिस प्रोवाइड क करेंगे जिससे किंग को और सेंट्रल रेविन्यूस को पैसा मिलेगा तो आप कह सकते हैं कि यहां सरकल ऑफ जस्टिस आ जाता है अगर किंग नीचे प्रीजन्स को खुश रखेगा तो प्रीजन्स भी खुश रखेगा काम करेंगे अगर किंग आप कह सकते हैं कि क्रूल तो इसको कहा जाएगा birth time जैसे कि दिल्ली सलतनात के time पे एदिल्ली सलतनात के time पे तो ऐसा नहीं बोलना चाहिए friends किसी भी time पे बोल लिजे कि जो nobles हुआ करते थे जो elite persons हुआ करते थे जो अचनान इ Celicies três उनीपोने के जाधा तर cases में अच्छे military commander होते थे और सुल्तान के वफादार होते थे लेकिन जदा तर आप ancient India से medieval India के end तक जब आप देखोगे न तो जदा तर लोग जो राजशाही में थे जो governors थे जो ministers थे वो वो लोग हुआ करते थे जो किसी एक certain बड़े खानान या घराने में पैदा हुए हो तो यह उनका birthright से बन गया तो जैसे caste system में होता ना कि भाई जो ब्रह्मिन से उनका birthright है पूजा करान में जो शत्री है उनका birthright है भे लड़ना और कोई एक बहुत ताकतवर कोई एक बहुत knowledgeful person अगर शूद्र में पैदा हो गया तो इसको हम आगे नहीं आने देंगे दूसरा काम नहीं करने देंगे तो यह भी एक तरी की एक birthright privilege है फिर हम बात करते हैं कि gender distinctions क्या होते हैं तो देखे gender distinctions में बोला गया कि भाई women और men में biological differences तो देखी है यह तो भाई सबको पता है लेकिन social differences भी है अब social differences है मतलब society में वो बाकी society से men कैसे interact करेगा और women कैसे interact करेगी वो चीज़ हो जाएगी अलग और इस basis पे theory उसमय मनाई गी थी कि men are superior to women तो इसमय पे बहुत सारे gender आप कह सकते हैं distinctions भी existent थे अब यह कैसे existent थे यहाँ पे रजिया सुल्तान के exam पर हम लोग देखेंगा इस पर थोड़ी देर में आते हैं अच्छा जो तवरिक थी जो histories थी जो कि Persian में लिखा करती थी जो learned लोग अब कह सकते पड़े लिखे लोग जिनको लिखते थे यह तवरिक जदतर basically शहरों में लिखे आती थे शहरों में यह बड़े-बड़े authors रा करते थे कभी गवों में नहीं रा करते थे दूसरी बात यह तवरिक में सुल्तान की बहुत तारीफ लिखते थे सुल्तान की तारीफ इसलिए लिखते थे यह आप कह सकते हो कि जो learned scholars थे कि भाई वो सुल्तान की बहुत तारीफ लिखी होती थे जिसमें कुछ-कुछ कह रहो कि प्रशष्टी इसकी तरह होती थी यह तवरिक प्रशष्टी क्या होता यह मैं आपको बता चुक हूँ उसके बाद यह जो author होते तो हम लोग कायम रेक पाएं सोसाइटी में तो कुल मिनाके यह author सुरोर्स को पताते थे कि birthright भी रहना चाहिए gender restrictions भी रहना चाहिए चुकि obvious ही बात ही जो तवरिक लिखते थे यह elite class के लोग होते थे और elite class के लोग आपके birthright पे तो focus देंगे ही चुकि obvious ही बात है अगर वो birthright पे focus नहीं देंगे सबको equal opportunity देंगे तो भाई नीचे का काबल आदमी आके उनको नीचे उठाके fake देगा इसलिए वो अपनी बाशाद बनाने के लिए हमेशा बोलते थे कि birthright को मानिए gender discrimination को मानिए अब gender discrimination का भाई सबसे तगड़ा एक्जाम पेल है gender distinction का 1236 में सुल्तान इल्थुत्मिष की डॉटर रजिया सुल्तान बनी रजिया बहुत ही आप कह सकते हैं कि efficient ruler थी उस समय पे जो chronicler थे मतलब जो लिखता था किताब जो history बनाता था ठीक है मिन हाज इसिराज उसने ये रिकोगनाईस किया कि भाई रजिया सुल्तान was much more able and qualified than all other people इल्थुत्मिष की जितने भी बच्चे थे including बेटे उनमें से सबसे ज़ादा काबिल रजिया थी ठीक है इल्थुत्मिष ने भी phaser किया था कि वो सुल्तान मन जाए लेकिन मिनहाज इसराज और उसके सासा जितने भी और नॉबल एलीट रूलिंग क्लास के लोग थे उनको ये पसंद नहीं आए कि रजिया जुकिक लेडी है वो उनके उपर बैटके उन पे राज करें उनको हुकम दे इस मिनहाज इसराज का जो नाम था लेकिन फिल भी वो ये नहीं चाहता कि ये उनके उपर राज करें ठीक है और नाही कोई नॉबल्स खुश थे इसी लिए continuous politics रहती थी रजिया सुल्तान के अगेंस ने हो 1240 पे उसको अपनी post छोड़नी पड़ गई थी और बाद में उसका आप कह सकते execution भी हो गया तो उसे मार भी दिया गया तो कहा जाता है कि उसके execution में भी इसके nobles का एक major role रहा है मिनाजी सिराज ने क्या कहा रजिया के बारे में मिनाजी सिराज thought that the queen's rule went against the ideal social order created by god in which women were supposed to be subordinate to women तो मिनाजी सिराज का कहना है कि भी है जो social order जो भगवान ने बनाया उस भगवान ने आदमियों को superior बनाया है और woman को inferior बनाया है यह मिनाज उस सिराज की कैसे पने की एक सोच थी he therefore asked in the register of god's creation since her account did not fall under the column of men how did she gain from all her excellent qualities तो इस तरीके की सोच उस समय पे थी अच्छा अपने inscriptions और coins पे रजिया ने लिखावाया था she was the daughter of Sultan इंतुत्मिश नि रजिया ने सीधे-सीधे लिखवाया था कि she was the daughter, वो बेटी है Sultan इंतुत्मिश की ये वाली जो practice थी ना वो रूद्र दर्मदेवी queen के अगेंस्ट में थी ये जो रूद्रमदेवी थी ये काकातिया डाइनस्टी की queen थी काकातिया डाइनस्टी प्रिज़ेंडे वारंगल में ये active थी 1262 से 1289 के period में ये modern day आंध्र परदेश बढ़ता है आपका वारंगल तो रूद्रमदेवी ने जब राज किया तो उन्होंने ये pretend किया अपने inscriptions में कि वो एक आदमी है उन्होंने सीधे सीधे ये नहीं बताया कि वो एक और थे फिर कश्मीर में 1980 से 2003 के time period में एक और queen थी जिनका नाम सर्द दिद्दा कहा जाता है कि इस दिद्दा वर्ड से ही the expansion of the दिल्ली सल्तनात Garrison Town क्या होता है ये भाई तब दिल्ली वे दिल्ली सल्तनात के जो centralized rulers का राज था तो शुरू शुरू में शुरू आत हुई भाई कुतुबुद्दीन एबक से कुतुबुद्दीन एबक के time पे जो दूर दरास के इलाके थे इनके ओपर दिल्ली के सुल्तानों का राज उतना अच्छा नहीं था पास के इलाकों पे इनका राज था तो पास के इलाकों पे उन्होंने Garrison Town बना दिया, Garrison Town मतलब एक forge की टुकडी का जमावड़ा बना दिया, ठीक है तो वहाँ पे उस Garrison Town में forge रहेगी जो उस army है, वो proper रहेगी लेकिन एक Garrison Town से यानि दिल्ली जो Garrison Town है जहां पे जगा जगा पे forces तैनाथ थी ये empire में कैसे वदलेगा वो हम देखेंगा अच्छा शुरू में इनकी forces भी ज़्यादा नहीं थी दीरी-दीरी इनकी forces आपकी बढ़ेंगी अब देखें, hinterland देख लेते हैं, क्या होता है hinterland, the lands adjacent to a city or port that supply it with goods and services यानि कि एक city के पास या एक port के पास के आसपास का इलाका और वो आसपास का इलाका जो कि उस city को या उस port को essential चीज़े provide करता है, जो कि उस city या पोर्ट में नहीं मिलती है, उसको बोलते हिंटरland और गैरिसन क्या होता fortified settlement with soldiers, यानि उसके अंदर बहुत सारे soldiers की तुकड़ी है और चारो तरह बड़ी-बड़ी दीवाले खड़ी कर दी है, तो चारो तरह से garrison बने होए, तो 45 towns थे और यहां पर दिल्ली सुल्तानों का control था, पर hinterland में जहां से चीज़ें आती थी, जहां से व्यापार होता था, जहां से tributes आते थे, वहां पर कोई direct control नहीं था, इन दिल्ली को सुल्तानों का, तो दिल्ली की सुल्तानों को देरे-देर समझ मायें कि direct subtrol की ज़रोत है, तूकि जब भी पैसे वगराँ चाहिए होते हैं तो व्यापार करना पड़ता है, यह tribute करना पड़ता है यह लूटा पाटी करनी पड़ती है अब controlling garrison towns in distant बंगाल in Sindh from दिल्ली was extremely difficult, Sindh भाई पाकिस्तान के अंदर जाके है, दिल्ली से बहुत दूर है बंगाल आपका बिल्कुल Eastern इंडिया मा जाता है भाई, दिल्ली से बहुत दूर है तो अब इतनी दूर पे जाके अगर आप garrison town मनाओ, और उस garrison town को बनाने के बाद अगर वहाँ पे उस garrison town का जो head है, उसको जादा power दे दो तो जरूरी नहीं है कि वो सुल्तान दिल्ली सुल्तान की central authority के अंदर रहेगा कभी भी rebellion हो सकता है war हो सकता है, अगर गंदा weather हो गया, तो communication roots चूट सकते हैं फिर दिल्ली authority में और भी बहुत problems आ रही थी भाई, मंगोल invasions हो रहे थे अफगानिस्तान से, ठीक है फिर इन दिल्ली सल्तनत के जो governors थे न, वो जब देखते थे कि सुल्तान थोड़ा कमजोर पढ़ रहा है army अच्छी नहीं है, तो वो बगावत कहते थे और बाद में मुहमद बिन तुगलग के टाइम पर तो देखे, first set of campaigns है along the internal frontier of the sultanat aimed at consolidating the hinterlands of the garrison town तो क्या होगा दोस्तों, कि भाहिया दिल्ली में बहुत सारे garrison town से बहुत सारी सी cities बना रखे, 45 cities बना रखे जहां पर अंदर soldiers stationed है अब इस garrison town में भी जो दिल्ली की पूरी city में जहां पर garrison बने हुआ लग़ा यह दिल्ली से थोड़ा बाहर जाके कोई garrison town बना हुआ है garrison town मतलब एक बहुत बड़ा सा इलाका जो इसको आपने fortify कर दिया हो अंदर soldiers को station कर दिया हो अब इनको भी सामान supply के लिए hinterland में जाना पड़ेगा अब अगर इनको hinterland में जाना है तो hinterland में अकसर कर कुछ ऐसे lord और कह सकते हैं कि chief tains आ जाते थे land lords आ जाते थे जो की अपनी बाहरशाद दिखाने लगते थे तो भाईये सबसे पहले तो दिल्ली की सुल्तानों ने बोला internal frontier को clear करो तो क्या हुआ इन hinterlands के आसपास hinterlands के बाहर forest थे भाई तो इन forest में छुप जाया करते थे इनकी adversaries तो इन forest को सबसे पहले बोला कि गंगा यमनदो आप में जो बहुत सारे forest इनको काट दो जब वो forest कटे तो बहुत सारे hunter gatherer और पैस्टोर जो चरवाहे वगरा थे वो वहां से भाग गया फिर इस जगा को दे दिया गया किसानों को उन किसानों से का आगया आप यहाँ पर agriculture करो उस एगरी culture पर आपसे tax लिया जाएगा फिर जैसे जैसे वहाँ पर जगाएं खाली होती गई forest कम होते गए नए fortress नए garrison towns बनाए जाने लगे खासका कई सारे garrison towns या fortresses उस जगाँ पर बनाए जाते से जो important trade routes के पास होते थे चाकि regional trade को कोई नुकसान न पहुँचे ठीक है trade routes बराबर रहें अगर कोई बाहर का ruler दिल्ली सल्तनत की central authorities रणना आएगा तो सबसे पहले वो क्या करेगा वो trade routes को destroy करेगा तो सबसे पहले तो protect करना था trade routes को तो यह दिल्ली सुल्तान की rulers ने किया उसके बाद आया second expansion second expansion ने बात की गोई external frontier of the शल्तनत तो कहा गया कि भईया southern India में military expedition शुरू करो तो आप देखोगे कि अलाउदीन खिल जी की समय पे southern India में बहुत सारे military expedition शुरू होंगे map 3 में देखते हैं बो दिल्ली से भईया लाउदीन की forces गई गुजरात में चिताओर में रनथम्बॉड में मांडू में फिर कारा में गई वरांगल ने गई देवगिरी में फिर देवगिरी में यादों के राश्था देवगिरी से फिर द्वार समुधर में गई, दौर समुधर में गई, धाझावुर में गई, वरंगल में काकातियास का राज साथ तो आप देख सकते हैं कि भाईया, यह जो लाउदीन की forces थी यह external frontries भी प्रॉस किया तो external frontier से नहीं वो इलाके जो इनके control में अंदर नहीं हुआ करते थे उन पे भी राज किया और वो इलाके जो इनके control के अंदर थे वर वहाँ पे अक्सर का rebellion, war वगरा होता रहता जैसे बंगाल का अलाका हो गया, सिंद का अलाका हो गया, उसको control करते तो सबसे पहले उन्होंने internal frontier को control किया, बाद में उन्होंने अपने external frontier को control करना शुरू हुआ, और ये चीज़ एकदम से नहीं हुई है, एक चीज़ धीरे-धीरे हुई है, यानि शुरुआत होई इसकी यासुदीन बलबन के टाइम पे, यासुदीन बलबन ने पहले अपनी power को consolidate करना शुरू किया, फिर जब तक अलाओदीन खिल जी राज में आएगा, वो देखेगा कि भई, internal powers को अच्छा कासा consolidate किया जा चुका है, अब हम पर थोड़ा external frontier पे भी काम करना चाहिए, पर external frontier में जाते थे, वहाँ पे जाके हरा के, अपना puppet ruler इंस्टॉल कराते थे, और उससे अक्सर कर ये ल इस तरीके की चीज़ें होती थे, जब इस तरीके की campaigns हुआ करते थे, जो दिल्ली सल्तनत की army थी ना, वो बहुत लूटा party करती थे, तो slaves लूट लेती थी, बहुत सारे precious metals, घोडे, हाँ थी, इस तरीके की चीज़ों को लूट लाया करते थे, इनको हीरे जावाराद भी बह आगे आपको अपनी वीडियो से बताओंगा, अब इस तो यहाँ पर book के हम लोग गाएरे में ही रहेंगे, देखिए, जब मोहमद बिन तुगलक का रास खतम होगा ना, तब तक आप देखोगे कि दिल्ली सल्तनत की जो army है, वो इंडिया के ज़रतर हिस्तों में जाके वो kingdom से उनको हराया, फिर सल्तनत ने peace entry से taxes को collect किया, और justice भी dispense किया, तो आप कह सकते हो कि सल्तनत का justice system थोड़ा सा efficient था, पहले की ruler से, ठीक है, फिर, but how complete and effective was the control over such a vast territory, तो यह देखना है आपर, अब यहाँ पर देखिए दोस्तों, एक बड़ा ही अच्छा figure आपको दिखा लगा figure two, यह क्या है, कुवत अल-Islam mosque है, और इसके अंदर एक मिनारट है, जो बहुत famous है, जिसको आप बोलते हो, कुतुब मिनार, कुतुब मिनार इसी कुवत अल-Islam का जो आसपास का इलाका है न, उसको बोलते हैं, हुआ यह जब कुवत अल-Islam बना न, friends, और इसके पास जो मिनार बनी, यह बनी है, in the last decade of the 12th century, यह था एक congregational mask, congregational mask को आज की rate में आप जामा मस्जिद भी बोलते हो, ठीके, जामा मस्जिद को congregational mask क्यों बोलते हैं, आपको पता है, friends, Friday की दिन, दुफैर में, यहाँ पर जुम्मे की नमाज होती है, तो बहुत सारी भीड में prayers करेंगे, तो उसको आप कह सकते है, congregational mask, आज की date में उसको क्या बोला आता है, उसको बोला आता है, जामा मस्जिद, ठीक है, तो यह पहला, आप कह सकते हैं कि, एक ऐसा congregational mask था, और यह एक ऐसी city में था, जिसको आप कह सकते है, दिल्ली सुल्तान ने पहली बर बनाया था, तो इस city की सारे लोग इस कुवत इसलाम mask में जाते हैं कुजा करने एक लोग, साथ-साथ यहां पर कुतुब मीनार भी बनवाई गई, इस mask को बड़ा किसने कराया, इल्टुत्मिष ने, और फिर बाद में अलाउदिन किल जीने, मिलार को भी बनवाने वाले दो important लोग कौ A mosque is called a masjid in Arabic, literally a place where Muslim prostrates in reverence of Allah, पूजा होती हैं आपे, in a congregational mosque, masjid जामी और जामा masjid, Muslim read their place, namaz together, members of the congregation choose the most respected learned male as their leader for the rituals of prayer, he also delivers a sermon during the Friday prayer, तो समझे आप दोस्तों, एक चीज़ बर आपको नहीं बता ही, बस यह नहीं बता ही, कि जितने भी लोग यहां पर आके पूजा करते हैं, जामा masjid में, congregational mask में, वो अपने leader को चुलेंगे और वो leader on their behalf rituals करवाएगा, जब Muslims पूजा करते हैं, तो वो मक्का को face करते हैं, इंडिया में मक्का को face करने के लिए आपको to the west खड़ा होना पड़ेगा, इसको केविला भी बोलते हैं, आगे यहां पर जो नीचे की तरफ आपको यह वाला mosque में जाया रहा है, friends, यह बेगम पूरी mosque है, जो कि मुहमद बिन तुगलक के राज में बना था, main mosque था जहनपना का, अब भया, जहनपना city को बला जाता है, century of the world, जहनपना city मैं आपको पहले दिखा चुका हूँ, फिर से दिखा देता हूँ, यहाँ देखे, यह रहा जहनपना आपको, मैं आपसे कहा था ना, कि आगे यह नाम आएंगे, अब देखिए दूस्तों, यहाँ पर एक figure fourth है, यह मौत की मस्जित है, M.O.T.H., यह सिकंदर लोदी के दुरान बनी थी, फिर इधर जो दिखाई जारी है, यह मौस्क आफ जमाली है, जमाली कमाली, जो की 1520 के टाइम पर बनी थी, दिल्ली सल्तान के रूलर्स ने बहुत सारे मौस्क को बनवाया, इन मौस्क से मौस्लिम कम्यूनिटी को एक पहचान मिलती थी, पता चलता था कि मौस्क में जो भी पूजा करने के लिए आ रहे हैं, वो इसलाम के follower से, मौस्लिम से, यह करना जरूरी क्यों था, चुकि देखे, मौस्लिम कम्यूनिटी के जो लोग थे, वो variety of background से आये थे, कुछ भाई बाहर के देशों से आये थे, कुछ हिंदू इंडिया में, मौस्लिम में, धर्म में convert हुए थे, तो जो background था बहुत valid था, एक तो अलग-अलग जगाओं से आये थे, दूसरा कुछ लोग यहीं convert हुए थे, तो जो अलग-अलग जगाओं के जो Muslims थे, इनको एक common ground मिल सक को follow करना है, अब हम लोग थोड़ा सा, खिलजी और तुगलकों के दराण जो administration हुआ है, उनके अंदर जो consolidation हुआ है, empire का, इसकी भी हलकी-फुलकी बात कर लेंगे, जब administration की बात आएगी, तो इतने बड़े kingdom का, या empire का consolidation करना है, दिल्ली सल्तनत का राज भीया, पाकिस्तान और से लेके, आप कह सकते हैं, बंगाल तक था, अब राज करने के लिए चाहिए reliable governments, भरोसे मन governors और administrators चाहिए, तो वैसे तो normally क्या चलता था हिसाब कि भईया, aristocrats को appoint करो, landed chieftains को governor appoint करो, लेकिन उसमें central authority कमज़ोर हो जाती है, जो landed chieftains होते हैं, वो local इलाके के राजा होत और ये local, जो chieftains होते हैं, जब ये थोड़े ताकत वर हो जाते हैं, तो central authority को बाबा टाटार बयवाय कर देते हैं, जो aristocrats होते हैं, ये भाई, अमीर family के लोग होते हैं, शाहिगरानों के होते हैं, दिल्ली सुल्तान ने बोला, दिल्ली सुल्तान के जो सुल्तान थे, शु को अपॉइंट करूँगा as my governor, मुझे इन पे जादा बरोसा है in comparison to these aristocrats and land and chieftains, और इनी slaves को खास इस चीज के लिए training दी गई है, कि ये भाया important, important political offices पे बैठेंगे, और सबसे खास बात ये हैं, कि ये जो slaves हैं, इनकी खुद की कोई पहचान नहीं है, इनकी जो भी पहचा पहचान है, वो इनके sultdan की वाजा से, ये जो कुछ भी हैं, इनके sultdan की वाजई से, तो जब इनको पता हैं, कि ये जो कुछ भी हैं, Sultan की से, लोकल, अब सुचिये एक ऐसा person, इक ऐसा आद्मी है, जिसके अंदर बहुत capability है, उसको इज़को राज करने के लिए यह जो slave होगा वो पूरी तरीके से अपने सुल्तान पे dependent है और जब वो पूरी तरीके से अपने सुल्सान पे dependent है तो वो सुल्तान की तरफ पूरी तरीके से वफादार होगा पर कई cases में इन slaves को son से बेटों से अच्छा कहा जाता है उसका reason यह था कि कहा जा सकता है कि बेटे गद्धी के लिए बगावत कर सकते हैं, लेकिन एक स्लेव गद्धी के लिए कभी बगावत नहीं कहेगा, और ज़दा तर केसे में ऐसा हुआ है, यह बास सच भी है, अब यहाँ पर क्लाइंट का यूज होगा, क्लाइंट का मतलब क्या है, someone who is under the protection of another, a dependent or a hangar on, यहाँ पर क्य ने तो भाईया, कलजी जलाओदिन, कलजी ने तो अपने स्लेव को भेजा, जाने कितने राजों को दवाने एक लिए साउथ इंडिया में, बताइए इस स्लेव का नाम क्या था, बहुत आसान सवाल है, बहुत आपा होगा, तो यह जो स्लेव होते थे, बहुत नीचे से अब इससे होगा क्या दोस्तों, उससे होगा यह कि आप आगे आने समय में देखेंगे कि पॉलिटिकल इंस्टीबिलिटी आएगी, जैसे माल लीजे, कि एक सुल्तान ने एक स्लेव को अपॉइंट किया, अब वो स्लेव अपने सुल्तान के लिए पूरा खिदमतगार है, जब सुल्तान आएगा तो उसके कदमों में गर जाएगा, लेकिन जब इस सुल्तान मरेगा और सुल्तान का बेटा जब गद्धी पे बैठेगा, तो उस बेटे की तरफ यह स्लेव पूरी तरीके से लोयल नहीं होगा, यहाँ पे एक रिफ्ट डेवलप हो जाएगी, फिर यह भी देखा गया दोस्तों कि यह जो दिल्ली सुल्तान के जो रूलर्स थे, वो इन हमबल लोगों को नीचे से उठेवे लोगों को अपने गुलामों को इतनी उची पोस्टों में बैठा देते थे, जो अरिस्टोक्रेट्स हुआ करते थे, उनको लगता था कि यह क् क्या चल रहा है, इसलिए बहुत सारी पर्शन तवरिक्स में दिल्ली सुल्तानों को क्रिटिसाइस किया गया है, क्यों क्रिटिसाइस किया गया है, चुकि इन्होंने लो बॉन और बेस बॉन वो हाई फैसिस में बैठा दिया, कहने का मतलब यह था, कि जो उचे बैठाने के लावा गरीबों को, आप कह सकते हैं, देखिए सुल्तानों उल्तुत्मिष ने जिनको भी गद्दी में बैठाया, वो स्पेशली पर्चेज स्लेव थे, जो मिलिटरी माइट में बहुत अच्छे थे, लेकिन यहाँ पे, देखिए सुल्तान मुहम्मद तुगल की कितनी बुराई लिखी हुगी है, कहा जाता है सुल्तान मुहम्मद तुगलग ने अजीज खमार जो की एक वाइन डिस्टिलर था, फिरोस हजाम जो की एक नाई था, मंका तबाक जो की एक खाना बनाने वाल था, बावर्ची था, दो गार्डनर्स, लाधा और पीरा, इन इनको high administrative post दे दी, जब इनको high administrative post दी सुल्तान मुहम्मद तुगलग ने, तो जियाउद्दीन बर्णी ने बोला, 14th century का chronicle था, जियाउद्दीन बर्णी उसने बोला, कि सुल्तान पागल हो गया, इसका political acumen और judgment चला गया है, अब ये rule करने के काबिल नहीं है, he is incapable to rule, ये त बट, हाँ, किया था, तो देखिए, कुछ appointments होते हैं जो merit पर नहीं होते हैं, जैसे इल्तुथपिश ने जब appointment शुरू किया, आप कह सकते हैं, अलाउदीन खिलजी ने जब appointment शुरू किया, तो उसने अपने खास military slaves को appoint किया as governor, और ये military slaves काबिल थे, लेकिन यहाँ पे देख फिर देखेंगे दोस्तों, खिलजी और तुगलकों ने, ठीके न, military commanders को as governors of various territories appoint किया, और जो जमीने इन governors के अंदर थी, military commanders के अंदर थी, इन जमीनों को बोला गया, इक्ता, और इस जमीनों का जो मालिक था उस समय के लिए, जो फिलाल के लिए governor appoint किया गया, तो उसको बोला इस मुक्तीक सिक्तादार का काम था कि भहिया, अगर कहीं पर military campaign करने हैं, तो भहिया आपको इन military campaign में leader बनना पड़ेगा, मलीक कपूर बहुत से military campaign कियो साउथ में, और इन ही मुक्तीस का और इक्तादार का काम है कि भहिया, law and order को भी maintain करना है, अपने इक्ताज में, अपने land में, इसके बदले में इनको क्या मिलता था, तो भहिया इन मुक्तीस को जमीन मिलती थी, उस जमीन से ये लोग revenue इखटा करते थे, वो revenue इनकी तनखा होती थी, उसी revenue से ये अपने soldiers की तनखाएं भी देते थी, अब इन मुक्तीस के ओपर control कैसे किया जाब, देखिए मुक्त इस इक्तादार को अगर आप revenue collect करने की ताकत दे रहे हो, तो आप उनको state की कौकत दे रहो, चुकि आप उनको tax की ताकत दे रहो, तो कैसे आप उनको control करोगे, उनको आप control ऐसे करोगे, कि आप बोलोगे कि भाई, जो मुक्ती है, ये जो इक्तादार है, इसकी post inheritable नहीं है, इस इक्तादार का बेटा इक्तादार नहीं बनेगा, और इनको इक्तादा, इक्तास जो दिया जाता था, लैंड का जो control दिया जाता था, वो एक certain time period के लिए दिया जाता था, और इनका time period, उस time period खतम होने के बाद, इनका इक्ता बदल दिया जाता था, ये official को बदल दिया जता था तो इस तरीकी की जब conditions लगाई गई ना इतना दार हो पहले क्या होता था कि भाई इनको पूरा ही revenue अकर अपने collection rights दे दिये और post को inheritable बना दिया खुर इनको बोल दिया कि तो हमेशा के लिए इतना दार हो तो यह एक certain time period के लिए दिया कि फिर हर state में जहां पर governance अपॉइंट के जाते थे provinces जहां पर governance अपॉइंट के जाते थे इस accountant का काम होगा कि जितना भी वो मिक्ती जितना भी वो इक्तादार revenue collect कर रहा है उसे लाके से उसका हिसाब रखेगा यह accountant कितनी salary गई उसका हिसाब रखेगा फिर इस बात पर ध्यान देगा यह accountant यह इक्तादार केवल उन taxes को लोगों पर apply करेगा जिन taxes की permission central government यानि कि सुल्तान से मिली है अपने हिसाब से कोई भी tax यह impose इन इलाकों में नहीं करेगा फिर जैसे जैसे hinterlands दूर के इनके control में आते गए वैसे वैसे जो वहां के local चीफ्टेन थे जो वहां के local aristocrats थे रिच landlords थे उनको जबरदस्ती दवाया है सुल्तानों ने अलाउदिन खिल जी ने बोला कि भाया तुम बस गुलाम हो ठीक है पूरा का पूरा tax collection assessment पूरा का पूरा land control खिल जी ने अपने अंदर ले लिया और यह जो local चीफ्टेन्स हुआ करते थे एक टाइम पे जो local राजा महराजा हुआ करते थे एक तरीके से इनसे बोला central को tax भरो तुम बस एक normal इंसान हो तुमारा काम है tax परमा तो जो local चीफ्टेन्स अपने सुल्टान हो चुका है बहुत ताकत पर तो इसके साथ हाथ मिला ले नहीं ठीक है तो यह old चीफ्टेन्स और landlords ने जाकर लाओदिन खिल जी से बोला कि सर हमें revenue collector बना दीजे हम आपके बिहाफ पे as a state government के employee इतना काम करेंगे अलाओदिन खिल ने बोल दिया ठीक है भाई तीन तरीके के tax लगा जाता है सल्तनत के टाइम पर एक होता था खारच जो की होता था आपका land tax जितना भी आपका agriculture producer का उसका 50% as खारच देना पड़ेगा एक होता था tax on cattle एक होता था घरों के ओपर tax अब बात आए कि भाईया सब continent के बहुत से हिस्से दिल्ली सल्तान के जो centralized control वाला हिस्सा था ना उससे बहुत दूर थे सवाल ही उठा कि भाईया बंगाल जैसे इलाके को दिल्ली से control करना बहुत मुश्किल है ठीक है तो कई बार ऐसा हुआ कि भाई दिल्ली से अलाउदिन खिंदी ने अपनी फौज बेची साथन इंडिया के किसी एक राज में जैसे की यादवास को दबा के उन्होंने उसको कबजा किया तिर अगला प्राइटिक प्लें का इलागा ता हम वहां बहुस सारी फोरेस्ट हुआ करते थे तो फोरेस्ट में स्ुल्टान की sect रे यादर पेनिटर्ड करनी पाती उनको फोरेस्ट अदन लिकाए मरुकों से आया था चीक है मरुक्त को बता पहे हैं दोस्तों कौन से कॉंटिनेंट में यही बता दीजे चलिए बहुत आसाम सवाल है तो 14th century travel था इसने बोला कि भही जो चीफटेंस थे जो forest में रहा करते थे या अपने आपो कभी कभी पहाड़ों में rocky, uneven, rubbed terrains में छुपा लेते थे इवन जो bamboo की जो plantations होती ही न घनी plantations इसकी बीच में अपने आपको छुपा लेते थे और ज़्यादा तर cases में सुल्तान की आर्मी इन जगों पे घुस नहीं पाती थे और उन groups के अंदर छुपा के यह वहाँ survive कर सकते थे जो की rain water के through उनको पानी भी मिलता रहता था अंदर खाने पीने का बींतिजाम इनका पूरा था तो अगर तो आर्मी के पास ऐसे special instruments है जिसको खोद के अंदर निकाल लिया तो निकाल लिया नहीं तो यह जो local chief days थे कि दिल्ली सल्तनत की central rule से बागावाद कर देते थे और implantations के अंदर सुप जाते थे और कई बार ऐसा होता था कि सल्तनत की officials वहाँ पहुँचे नहीं पाते थे फिर भाई 1219 में एक वावाल हुआ यह एंगिस खान जो कि मंगोल लीडर था उसने त्रांजो सैक्सिया यह नॉर्थी शीदान में अम सोरी अगर मैं गलत को रनाउस कर रहरा है प्रांजो सियाना नॉर्थी शीदान में इस पर अटक किया और फिर उसने बोला कि भैई मैं दिल्ली सल्तनत के अन्यांलाके transit दिल्ली में करूँगा अटक आए इसलिए दिल्ली में एक लार्ज स्टैंडिंग आर्मी जरूरी है चुकि एक लार्ज स्टैंडिंग आर्मी होगी तो बहुत बड़ा administrative challenge होगा एक बहुत बड़ा financial challenge होगा चुकि जब आर्मी maintain होगी तो उसको salary देने पड़ेगी salary देने के लिए इसको पैसे देने पड़ेगे तो यहाँ पर कुछ चीजें करी दोनों rulers से अलाउदिन खिल जी ने किया किया दिल्ली में दो बार attack होगा तो 1299 में 1300 में 1302 303 में तो बगई अलाउदिन खिल जी समझ में आ गया कि एक आर्मी बनानी पड़ेगी आर्मी के लिए उसने बहुत सारे Garrison Towns मनवाए एक जो important Garrison Towns था वो Siri था Siri को मैं number map 1 map में आपको दिखा चुका हूँ यहाँ देखिए हाला Siri यह है Siri आई होब आप किताब खोल के बैठें दोस्तों उसके बाद देखते हैं फिर जो soldiers हैं जो आपके Bat Army इसे तरफ से लड़ रहे हैं उनको खाना खिलाना पड़ेगा खाना कैसे खिलाएंगे तो भाई वो जो अनाज था वो जो आप कह सकते हैं wheat था जो grain था जो की crop की तरह पैदा हो रहा था जिस पर 50% का tax ले रहे थे उस tax से इनको खाना मिलेगा लेकिन अब कैसे दिया जागा लेकिन सोलजर्स को दिया जाता था पैसा और अलाउदीन अपने सोलजर्स को इकता ना देके cash देता था और इस cash से जाके उस सामान खरी सकते हैं अब सवाल यह उठता है कि तब market में उस सामान बिकेगा अगर वो जादा rate पे बिकेगा तो हो सकता है यह cash इन सोलजर्स के लिए कम पढ़ जाए लेकिन यहाँ पर अलाउदीन खिलजी का management सामने आ गया अलाउदीन खिलजी ने पूरे market को control कर दिया market control reforms निकाल दिये और merchants और सारे लोग जो थे आ जा सकती तो market reforms बहुत सारे लेके आया था अलाउदीन खिलजी पूरा market को उसने control कर दिया था price control कर दिया था हर चीज उसके हिसाब से उसके नाम के हिसाब से बिकरी थी market में फिर अलाउदीन के बहुत सारे administrative measures की बड़ी तारीफ हुई है जैसा कि मैंने बताया उसने market control किया था तो prices cheap थी इस बात पर historians ने बहुत सारा आहा है अलाउदीन खिल जी को जो supply chain थी market में अलग-अलग चीज़ों की वो भी बहुत अच्छी थी और अलाउदीन खिल जी मंगोल के invasion को भी successfully रोख पाया ये उसकी एक आप कह सकते हैं achievement है भाई पर मुहमद बिन तुगलक की बात करते है मुहमद बिन तुगलक का जब रूल था दिल्ली सल्तिनत पे तो भाई उसके शुरुवात में ही मंगोल का attack हुआ मंगोल की army तो हार गई लेकिन मुहमद बिन तुगलक को समझ में आया भाई अब एक काम करते हैं अब हम इन मंगोल के इलाकों पे attack करेंगे तो कहा गया कि ट्रांसोसियाना जिनकों मंगोल ने पहले जीता है इसको attack करेंगे इसलिए जूज आर्मी मनाई मुहमद बिन तुगलक ने हला कि उसका यह जो आईडिया था तगड़ा फेल हुआ था अब कुल मिला के देखा जा तो दिल्ली के आसपास के इलाके को strong करना चाहिए एक garrison town मनना चाहिए तो इसने क्या किया मुहमद बिन तुगलक ने नया garrison town बनाने के बजाए जो चार सिटी इस थी ना दिल्ली में जैसे सीरी, जहन पना, दिल्ली खुलना देखी तो दिल्ली खुलना को खाली करवा दिया इसने और दिल्ली खुलना में soldiers का garrison बना दिया नया garrison नहीं बनवाया दिल्ली खुलना city को खाली करा के वहाँ पे soldiers को बठा दिया और soldiers को जो लोग थे वहाँ पर जिनको वहाँ से निकाला तो city को खाली कराया, वहाँ पर soldiers को aggression बना दिया और उन लोगों से कहा गिए पैदल यात्रा सुरू करो, हम दौलताबाद जा रहे है south में, दौलताबाद हमारी नई captain होगी, यह जो उसका experiment था, कजब फेल हुआ तो इस पर मैंने वीडियो बना रखिये, अपने चैनल पर आप जाके देख सकते हैं फिर बात आई दोस्तों कि अब इतनी बड़ी आर्मी है तो उसको खाना भी खिलना पड़ेगा तो अलाउद्दीन खिलजी जैसा अच्छा management यहाँ पर मुहमद बिन तुगलग के टाइम पर था नहीं आर्मी के expenses को meet करने के लिए सुल्तान ने लगा दिये कुछ extra taxes और वो taxes लगाने वक्त उसके officers ने उससे बोला कि अभी taxes मत लगाई है लेकिन वो माना नहीं उसी समय पर भाई फमीन आ गया farmers ने बोला हम खेती बाड़ी करेंगे ही नहीं मुहमद बिन तुगलग दोड़ा के उन farmers को मारने लगा बात इतनी जदा हाथ से बाहर निकल गई कि पूरे का पूरा confusion फैल गया चुकि तो famine आ गया था उपर से tax लगा रहा है तो famine में पैदावार हुई नहीं agriculture की और tax मांगा जा रहा है लोगों से तो लोगों ने भी का हम agriculture नहीं करेंगे बात जब मुहमद बिन तुगलग को बात समझ में है कि सहीं में लोग परिशान है तो उसने का कि बई सबका agriculture लोन माफ कर दो लेकिन तब तक काफ़ी बवाल हो चुका था काफ़ी problem हो चुकी थी मुहमद बिन तुगलग भी अपनी soldiers को salary cash में देता था but problem यह होगी वो cash था token currency token currency में क्या था दोस्तों आज की date की present day paper currency की तरह था लेकिन आज की date का जो paper currency है यह उसको RBI बनाता है और उसको set standards और norms के साब से बनाता है हर कोई note नहीं बना सकता है ऐसे तो जहां देखें but instead of controlling prices उसने token currency का इस्तमाल का और वो token currency ऐसी थी जो ना gold की थी ना silver की थी वो token currency ऐसी थी जो लोग अपने घर में बनाना शुरू कर दिया लोहारों ने और इतनी जादा बढ़ गई वो token currency होता है ना currency एक ऐसी चीज होती जिसको केवाद state issue करे तो ही उसकी value है अगर घर-घर में currency बनने लगी तो उसकी कोई भी value नहीं बचेगी और ऐसा ही कहते हैं ना कि पहाड़ों के पासस से जब उसकी आर्मी निकल ली थी हमालियाज में इतनी ठंडी थी उस समय पे कि बहुत सारे soldiers तो ऐसे ही मरने लगे तो उसको समझ माया कि यह जो plan है ना ट्रांजोक सियाना को attack करने का भाई यह successful हो नहीं पाएगा इसलिए उसने इस plan को छोड़ दिया वो तब छोड़ा जब जाने कितने लोग मर गए जब दौलतापा शिफ्ट करने के जो capital plan था उसमें भी बहुत सारे लोग रास्ते में मर गए तो भी उसको समझ में आया भाई की गड़बड हो गई टैक्स बढ़ाया था जो उसने famine की समय पर जो टैक्स बढ़ाया था उसकी चक्करे में बहुत सार rebellion हो गया तो end में उसके बहुत सारे measures थे ना वो fail हो गए जिसके चलते में इसको पगला सुल्तान भी बोला जाता है कहता है कभी कभी आपने joke सुना होगा कि तुगलफ हो क्या तुगलफ मतलब आप ताना शा हो क्या पागल हो क्या जो एक जगा बैठके आप वो चला रहे हो राज चला रहे हो फिर भले ही मुहमद बिन तुगलफ अपने बहुत सारी चीजों में fail हुआ है लेकिन मोहमद बिन तुगलग वो पहला रूलर था दिल्ली सुल्तान का जिसने सोचा था फर्स टाइम की भाई एक मंगोल तरिटरी पर अटेक करके इस पे कबजा करेंगे अब तक मंगोल दिल्ली सल्टनाथ पर कबजा कर रहे हैं तो उनको डेटर कर रहे हैं दिल्ली सल्तनत के रूलर्स। तो अब तक मंभूस की जो पॉलसी थी वो थी डिफेंसिव। पहली बार ऐसा हुआ कि तुगलक के समय पे जो दिल्ली सल्तनत की पॉलसी थी वो हुई अटाकिंग। उस समय पे बहुत सारे छोटी छोटी जोटी जवाड़े आगे आचके थी जिसने जवानपूर बंगाल, मालवा, गुजराद, गाजिस्थान, साउथ इंडिया में बहुत सारे इंडिपेंडेंट रूलर्स थे, उनके एफिशेंट रूलर्स थे, कैपिटल्स प्रॉस्पेरस थी, अफगांस, राजपूस के बहुत सारे गृप्स उपर निकल आए थे, उस समय पे एक और बहुत इंपॉर्टन रूलर्स आएगा, जिसका नाम था शेर्शाह सूरी, शेर्शाह सूरी, उसकी अंकल रहते थे बिहार में, उनकी छोटी सी टेरिटरी थी, वहां मेनेजर क थी तरह काम करता था, लेकिन वो बहुत काबिल और बहुत पैशनेट इंसान था, और एंड में देखेंगे कि भाई, उसने मुगल एंपरर हुमाईयू को हराया, मुगल एंपरर ने राज किया, बाबर के बाद हुमाईयू आया, उसने 1530 से 1540 तक राज किया, 1540 में ये हु 1550 में फिर हुमाईयू आएंगे, 1556 राज करेंगे, 1556 शुरू होगा अगबर का राज, कब तक चलेगा, 1615 तक, फिर शेशा सूरी देखेंगे, दिल्ली को काप्चर करेगा, अपनी खुद की डैनेस्टी बनाएगा, इसको सूरी डैनेस्टी बोलते हैं, सूरी डैनेस्टी ये मान सिंग ने चलाया था, मान सिंग ने सीखा कहा था ये सब, शेशा सूरी के साथ काम करते हैं, सीखा था, ठीके दोस्तों, फिर शेशा सूरी का जो अड्मिनिस्टेशन था, उसको किसने फॉलो किया था, भाईया अगबर ने फॉलो किया था, और अगबर ने मुगल अ empire को consolidate किया यहाँ पे दोस्तों एक छोटा सा fact दे रखा है, fact क्या है, the three orders the peace of God, the knights and the crusades, three orders ही जो idea है दोस्तों, यह France में originate हुआ था, France में originate हुआ 11th century में, इसमें क्या कहा गया है कि भई जितनी भी society के लोग हैं, उनको तीन class में बाढ़ दो, एक class है जो हमेशा पूजा करेगा, एक class है जो हमेशा लड़ेगा, एक class है जो हमेशा land को टेल करेगा, मतलब वो agriculture होगा, और church ने इसमें साथ दिया, चोकि church वाले थे pray करने वाले में और church वालों ने बोला कि यह सब पागल अपने आपस में लड़ते रहते हैं, तो इससे better है कि इनको consolidate करो और इनको भेजो Muslims के अगेंस लड़ाई करने के लिए ठीक है दोस्तों तो जब इस तीन भागों में इनकी society बढ़ गई तो एक series of campaign शुरू किया गया जिसको बोला crusades और उस crusades में एक class उभर के आई, योधाओं की warriors की जिनको कहा जाने लगा knights और वहाँ पे बहुत सारे ऐसे powerful लोग निकल के आए आपके सब्सक्रें brave लोग निकल के आए जिनको knighthood मिली, उनको knight बोला के तो knights का concept यहाँ से निकल के आता है दोस्तों तो यह chapter यहाँ पर खतम होता है जितना कम समय में हो सका है उतने कम समय मैंने आपको चीजन समझाने की कोशिश की इस सब words का नाम के खरच क्या था याद कर यह tax था, एक तरीके का gender मंगोज, garrison, तारिक, इक था सब कुछ मैंने आपको समझाया है